किसान साथियों, ये देखिए हमने एक गड्ढा कर लिया है। ये लगभग दो फीट का गोल गड्ढा है और डेढ़ फीट गहरा है। इसके बाद ये मिट्टी देखिए जो गड्ढे से निकली है, ये नीचे वाली मिट्टी है जो पीली है और ये ऊपर की मिट्टी काली मिट्टी है जो अच्छी मिट्टी मानी जाती है। इसके बाद में हम इसको वैसे एक दो दिन की धूप लगानी चाहिए और इसके बाद आप देखिए ये मेरा एक तसला लगभग पंद्रह केजी के करीब होगा इसमें ये गोबर है, मेरा प्रोम है जिसमें मैं रॉक फॉस्फेट मिलाता हूँ जो आप सब जानते हैं। और ये एक पाउडर है, इस पाउडर में मैंने ट्राइकोडर्मा, बवेरिया बसियाना और मेटारिजियम एनासेपोली तीन चीज़ें मिलाई हैं, दस दस ग्राम के करीब। ये देखिए ये खाद हम इस मिट्टी पर डाल देंगे इस प्रकार। लगभग 30 ग्राम के करीब हम इसमें ये पाउडर डालेंगे। अब इसे हम इसमें मिलाएंगे। अब हम इसको इस गड्ढे में भर देंगे। ये हमारी मिट्टी में जो बहुत सारी फंगस होती हैं और जैसे राइजोक्टोनिया है और आपका फ्यूजेरियम फंगस है और भी बहुत सारी फंगस होती हैं और जो वाइट ग्रब वगैरह है उन सबको कंट्रोल करने में सहायक होता है। इसलिए आप अगर दीमक भी है और वाइट ग्रब भी है तो आप चिंता मत कीजिए, ये इन सबको कंट्रोल करेगा। एक साथ थोड़ा इसको दबा दीजिए, ये ज़मीन से थोड़ा ऊपर आ गया। अब इसका एक थाला बनाइए जो बाहर की ऊपर की मिट्टी है उससे। ये हो गया आपका गड्ढा तैयार। अब इसमें हम अच्छी तरह पानी देंगे। इससे क्या होगा कि नीचे जो हमारी मिट्टी और खाद है उसमें पर्याप्त नमी बनेगी। पानी इतना डालना है कि गड्ढा अच्छी तरह से पी ले, कम से कम पाँच से दस लीटर तक पानी आप दे सकते हैं इसमें। ये हमने इसको भर दिया है और अब ये पानी नीचे बैठ जाएगा। अब हम इसे कम से कम तीन से चार दिन के लिए छोड़ देंगे। अब आप इसमें हम देखिए पौधा लगाते हैं। ये पौधा मेरा धवल का पौधा है जो मैं लगा रहा हूँ। जितनी बड़ी थैली है लगभग उतना इसमें जगह बनाइए गड्ढे में।
ये ध्यान रखें कि आपका ये गड्ढा बिल्कुल लाइन में होना चाहिए। ये देखिए, इस प्रकार ये पन्नी हटाइए इसकी और इसको उठाकर इसमें प्रत्यारोपण कर दीजिए। किसान साथियों, मैं इसमें कोई भी इस समय उर्वरक नहीं डालता, क्योंकि शुरू शुरू में पौधे को बहुत ज़्यादा उर्वरक नहीं चाहिए होते हैं। अगर गड्ढा ज़्यादा हो गया तो थोड़ी मिट्टी डाल लीजिए और डालो, बस ये हो गया। और अब इसमें मिट्टी डालकर इसको दबा दीजिए, सीधा कर दबाओ अच्छी तरह। अब इसका जो पहले से ये मिट्टी थी इसको हल्की खुदाई निराई कर दें इसमें, और फिर एक थाला बना दें और फिर इसमें हम पानी दे देंगे। धीरे से इतना पानी दीजिए कि थैली और उसकी मिट्टी एक हो जाए।